जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel defence champion में। और दोस्तों इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं आप सभी कैंडिडेट के लिए इंडियन नेवी की ओर से आने वाली डबल ए और एसएसआर की जो वैकेंसी है 2021 की, क्योंकि कोविड 19 के दौर के बाद में यह पहली वैकेंसी आ रही है। इससे पहले कम से कम दो से तीन बैच आपकी जो है निकल गए हैं विदाउट वैकेंसी के इंडियन नेवी की ओर से। और अभी जो वैकेंसी आई उसमें भी एक क्या हो गया, लोचा हो गया गाइज। आप सभी कैंडिडेट्स वो समझदार हैं और आपको अपडेट भी कर दिया होगा और इससे पहले भी मैंने बताया था, ठीक है। तो गाइज इसके ऊपर सबसे पहले बात कर लेते हैं अपन की ऑफिशियली वेबसाइट पे क्या लिखा और क्या सीन है। अभी काफ़ी स्टूडेंट के मन में बहुत काफ़ी डाउट चल रहे हैं कि इंडियन नेवी ऐसा क्यों कर रही है। तो गाइज इसके पीछे का रीज़न तो मुझे पता नहीं है इंडियन नेवी ऐसा क्यों कर रही है, लेकिन जो अभी अभी की जो वास्तविकता क्या है, आज की जो वास्तविकता क्या है, रियलिटी क्या है, वो आप चेक कर सकते हैं। सबसे पहले ऑफिशियली वेबसाइट पे आके चेक कर सकते हैं व्हाट्स न्यू के अंदर। सबसे पहले जब अपडेट आया था वो आया था कि आपके फॉर्म है वो ऑनलाइन फिलअप किए जाएंगे 26 अप्रैल से लेकर 30 अप्रैल के बीच में, ओके। और आज दोपहर की सबसे जो बड़ी अपडेट थी, सेकंड जो अपडेट मानूं मैं यहाँ से, तो गाइस वो थी आपकी 26 अप्रैल से लेकर 26 अप्रैल 2021 से आपके 5 मई 2021, यानी 26 अप्रैल से लेकर आपके 5 मई 2021 तक आपके फॉर्म है वो फिलअप किए जाएंगे। इसके लिए भी आपको मैं प्रूफ दिखाने वाला हूं, क्योंकि मैं ऑफिशियली वेबसाइट पे सबसे ज़्यादा ट्रस्ट करता हूं। अदर जो भी वेबसाइट होती है वो इसके लिए क्या होती है, इससे थर्ड पार्टी से लिंक होती है, ठीक है। तो गाइज यहाँ पर सबसे पहले बात कर लेते हैं, यहाँ पर जो नोटिफिकेशन में लिखा है यहाँ पर आप चेक कर सकते हैं। सबसे पहले इन्होंने लिखा है कि application window for sailor entry double A एक वन फिफ्टी और S S R zero two two zero two one batch आपका है likely to open from 26 April 2021 से लेकर 5 मई 2021। तो ये अपडेट आप चेक कर सकते हैं। पहले था क्या गाइस कि आपका 26 से लेकर 30 अप्रैल तक, जो कि अब हो चुका है 26 से लेकर 5 मई तक हो चुका है, ठीक है। ये बातें आपको ध्यान में रखनी है। तो सबसे बड़ी अपडेट ये है कि फॉर्म के अंदर आपको अच्छा खासा दिन दिया गया है भरने के लिए, फॉर्म आराम से आप भर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम आपको नहीं आने वाली। उसके बाद में सेकेंड जो सबसे बड़ी बात है कि एज लिमिट, चलो एज लिमिट उन्होंने अपने हिसाब से रख ली, कोई प्रॉब्लम नहीं है। Then उसके अंदर बाद में बात करते हैं तीसरा पॉइंट, ऑफलाइन एग्जामिनेशन। तो ये सबसे बड़ी जो बात है वो निकल के यहाँ से आ रही है कि ऑफलाइन एग्जामिनेशन, और वो भी क्या गाइज ओल्ड पैटर्न पे, जैसे पहले हुआ करता था, जैसे ओल्ड पैटर्न पे मैं बात कर रहा हूँ कि सभी का एडमिट कार्ड नहीं आएगा, समझ गए आप, सभी का एडमिट कार्ड इसमें नहीं आएगा यदि इस तरीके से ये करते हैं। उन्होंने लिखा भी है नोटिफिकेशन में, हालांकि अभी ऑफिशियली वेबसाइट के ऊपर नोटिफिकेशन देखने को नहीं मिल रहा है। मैं सबसे पहले बता देता हूँ, जहाँ तक मैंने इसके ऊपर ट्राई किया है कि जो आपका कोविड नाइन्टीन की महामारी है उसके कारण उसको देखते हुए हम है जो वैकेंसी को ऑफलाइन करवा रहे हैं। अब यदि आपकी वैकेंसी ऑफलाइन होती है तो आपका सबसे पहले एडमिट कार्ड का कट ऑफ लगेगा, सभी का एडमिट कार्ड नहीं आएगा, ठीक है। सबसे बड़ी अपडेट तो ये, क्योंकि जो जब हमने भी ट्राई किया था आ, हम उसके बारे में अलग से बात करेंगे। 80% था मेरा, लेकिन एक ही चांस मुझे मिला था और उसमें भी मैंने क्वालिफाइड किया था। तो गाइज यहाँ पर सीन क्या है कि एडमिट कार्ड यदि ऑफलाइन वैकेंसी होती है तो यहाँ पर सीन क्या रहता है कि जो कट ऑफ है बहुत हाई जाती है, ठीक है, स्टेट वाइज आती है, लेकिन फिर भी क्या है कि आपकी गाइज कट ऑफ है वो हाई हो जाती है एडमिट कार्ड के लिए। सबसे पहले तो सभी का एडमिट कार्ड नहीं आ पाता। सेकंड जो बात होती है गाइज इसके अंदर कि आपका सब कुछ साथ में हो जाता है, ठीक है। जैसे यदि आप एग्जामिनेशन के लिए आपका एडमिट कार्ड आ गया मानो, ठीक है, एग्जाम्पल के तौर, तो आपका पीएफटी उसी दिन हो जाएगा और उसके साथ साथ आपका मेडिकल भी हो जाएगा, यानी एक से दो दिन का जो प्रोसेस है उसके अंदर आपको कंप्लीट कर दिया जाएगा। यदि आगे के बाद में जो भी प्रोसेस होगा रीमेडिकल है वो अलग बात है, लेकिन यहाँ पर आपका सब कुछ एक साथ हो जाता है, यानी आपका रिटन एग्जामिनेशन होगा, ऑब्जेक्टिव टाइप और आपको ओएमआर सीट मिलेगी। और उसके बाद में गाइज यदि आप क्वालिफाइड हो जाते हैं तो आपका फिजिकल होगा और फिजिकल में वही सेम प्रोसेस, और ये फिजिकल में क्वालिफाइड हो जाते हैं तो उसके बाद में मेडिकल होगा। अभी उस नोटिफिकेशन की मैं बात कर लेता हूँ, उस नोटिफिकेशन का भी मेरे पास डाटा है तो उसके ऊपर हम चेक करते हैं क्या सीन उसने लिखा है। तो दोस्तों आप सबसे पहले देख सकते हैं गाइस यहाँ पर कि अनमेरिड मेल कैंडिडेट और यहाँ पर अगस्त 2021 वाला ये बैच होने वाला है। तो सबसे पहले यहाँ पर सरकारी रिजल्ट डॉट कॉम का ये नोटिफिकेशन, इससे पहले भी काफ़ी नोटिफिकेशन वायरल हुए थे। इस नोटिफिकेशन की सच्चाई आप जान लीजिए। सबसे पहले बात आती है एज, जो आपकी एज लिमिट की यहाँ पर, उसके बाद में एजुकेशन जो क्वालिफिकेशन है वो सभी कैंडिडेट को पता होता है। डबल ए के लिए साठ परसेंट मांगते हैं ये, ओके, किसी भी बोर्ड से आप पास हो कोई भी प्रॉब्लम इसमें नहीं होता है। Then उसके बाद में गाइज यहाँ पर क्या होता है, एसएसआर में भी आप किसी भी बोर्ड से क्वालिफाइड हो, ठीक है, पासिंग मार्क का तो भी चलेगा। लेकिन ये कब तक था, ऑनलाइन एग्जामिनेशन के लिए। और यदि आपका ऑफलाइन एग्जामिनेशन होता है तो मे बी ऐसा प्रॉब्लम नहीं आएगा, क्योंकि जिसका हाई कट ऑफ होगा उसका सभी का एडमिट कार्ड आ जाएगा। स्टेट वाइज कट ऑफ लगेगा, राजस्थान का अलग, हरियाणा का अलग, पंजाब का अलग, दिल्ली का अलग, इस तरीके से उत्तराखंड का अलग, सभी का अलग अलग कट ऑफ लगेगा और सभी का एडमिट कार्ड जैसे आना है उसके हिसाब से आएगा। एज लिमिट की बात कर लेते हैं तो एज लिमिट वही सेम रखा है जो होना चाहिए था पहले की तौर पर, आपका वन फरवरी 2001 से लेकर 31 जुलाई 2004 के बीच में रखा है और इस सेम डेट को भी रखा है, यानी इसके बीच में जिसकी भी डेट ऑफ बर्थ आती है और इस डेट को है तो वो इस फॉर्म को अप्लाई कर सकता है। सिलेक्शन क्राइटेरिया की सबसे पहले मैं बात कर लेता हूं तो यहाँ पर इन्होंने लिखा है कि due to Covid nineteen pandemic, Covid nineteen की महामारी की वजह से हम है वो आपका ऑफलाइन एग्जामिनेशन कंडक्ट करवा रहे हैं। यहाँ पर रिटन एग्जामिनेशन एंड पीएफटी आप चेक कर सकते हैं। इसके बाद में इन्होंने बोला है कि दस हज़ार कैंडिडेट को हम बुलाएंगे जिनका एडमिट कार्ड भेजेंगे, ठीक है। उसके बाद में यहाँ का प्रोसेस है वो चेक कर सकते हैं, जो कि क्या होगा आपका टेन प्लस टू के बेस के ऊपर और स्टेट वाइज पे डिपेंड करेगा कि आपकी कट ऑफ क्या है और क्या सीन नहीं है, ठीक है। तो ये बात यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये सबसे बड़ी अपडेट यहाँ से निकल के आ रही है। उसके बाद में बात कर लेते हैं गाइस, यहाँ पर आपको रिटन टेस्ट में वही सेम प्रोसेस होने वाला जो मैंने आपको बताया था। ऑब्जेक्टिव टाइप आपका, जैसे आपको हिंदी और इंग्लिश का लैंग्वेज का कोई प्रॉब्लम नहीं रहता है, बोथ लैंग्वेज के अंदर आपको पेपर मिलेगा, ओएमआर सीट मिलेगी, उसके अंदर आपको सब कुछ क्लियर करना है, कोई भी प्रॉब्लम कहीं पर भी आने वाली है नहीं। लेकिन यहाँ पर जो क्या है गाइस कि जो अच्छे खासे परसेंट वाले स्टूडेंट है उन्हीं का एडमिट कार्ड आएगा, सभी को समानता का अधिकार है वो फिर से हटा दिया जाएगा। यहाँ पर हम बात कर लेते हैं फिजिकल में वह सेम प्रोसेस है, उसमें कोई चेंजेस नहीं किया गया है।
और यहाँ पर मेरिट लिस्ट की बात की गई है तो गाइज यहाँ पर डबल ए के अंदर इन्होंने बोला कि लगभग 600 कैंडिडेट के आसपास है वो इसके अंदर हम लेने वाले हैं। और एसएसआर की बात करें तो यहाँ पर 2500 के आसपास कैंडिडेट लेने वाले हैं, तो यानी लगभग आपकी 3000 पोस्ट यहाँ पर निकल के आ रही है। ओके, लगभग 3000 के आसपास है, ये फिक्स नहीं है, कम ज़्यादा हो जाती है। और गाइज यहाँ पर मेडिकल वो साथ में होगा तो आपको मेडिकल फिट रहना बहुत ही ज़रूरी है। और यहाँ पर सबसे बड़ी बात और दूसरी कर लेता हूँ गाइज यहाँ पर कि गाइज लिखा है कि आपका देखिए सबसे पहले इधर आइए आप how to apply के अंदर जब भी आप आते हैं इस नोटिफिकेशन के माध्यम से तो इन्होंने लिखा है कि 26 अप्रैल से 30 अप्रैल 2021 है, लेकिन अब ये अपडेटेड होकर यहाँ पर हो गया आपका 5 मई 2021। ओके, कि the merit list available on website join Indian navy dot government dot in twenty three July 2021। ये संभव नहीं है गाइज इस कोविड नाइन्टीन की पेंडेमिक के अंदर। ओके, तो ये बातें है, हो सकती है लेट हो जाए जुलाई के अंदर, क्योंकि अगस्त के अंदर जो बैच होता है उसकी ट्रेनिंग होती है और इनको पहले वैकेंसी निकालना चाहिए था, तब इन्होंने वैकेंसी निकाली नहीं। अब इनके जब आ, बहुत ही ज़्यादा प्रेशर डाला ऊपर से तो इन्होंने वैकेंसी निकाल दी, क्योंकि इनका जो बैच है वो खाली जाने वाला है, क्योंकि इनके पास ट्रेनर है ही नहीं, जो सेलर है ही नहीं ट्रेनिंग करने वाले, तो इनको जो बैच में अंदर स्टूडेंट्स को लेना पड़ेगा। लेकिन गाइज यदि ऑफलाइन होता है सब कुछ सिस्टम इसी तरीके से पहले वाले तरीके से और दस हज़ार कैंडिडेट के एडमिट कार्ड भेजते हैं वो, तो सबसे बड़ा धोखा होगा। और बहुत सारे स्टूडेंट्स जो आस लगाए हुए थे कि हमारी वैकेंसी आएगी इंडियन नेवी की और हम उसमें क्वालिफाइड कर जाएंगे, तो गाइज यहाँ पर बहुत ही बड़ी प्रॉब्लम बनकर खड़ी हो गई है इंडियन नेवी की ओर से। इसके ऊपर भी हम देखते हैं क्या सीन होता है आगे। गाइज अभी ऑफिशियली साइट पे देखिए वो नहीं मिला है, लेकिन जब भी आएगा तो हम आपको इसके साथ इन्फॉर्मेशन है वो आप। तो दोस्तों अभी तक का यही अपडेट था जो आपके साथ शेयर कर दिया गया है। और आपका जो फॉर्म अप्लाई करने का लास्ट डेट रहेगा वो 5 मई 2021 रहेगा, जो कि ऑफिशियली वेबसाइट पे अपडेट किया गया है। उसके माध्यम से ये मैंने आपके बात जो बातें हैं शेयर की हैं और जो भी अपडेट होगा तो आपके साथ शेयर कर दिया जाएगा। और आपसे एक रिक्वेस्ट है कि सभी सोशल मीडिया का लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको प्रोवाइड करवाया गया है, तो वहाँ से आप ज्वाइन हो जाइए। टेलीग्राम ग्रुप हो या इंस्टा या व्हाट्सअप ग्रुप हो, सभी जगह आप जरूर फॉलो कर लीजिए, ज्वाइन हो जाइए और उससे अपडेट क्या है सबसे पहले आपको वहाँ पर देखने को मिलती है। और गाइस वीडियो पसंद आया तो लाइक एंड शेयर जरूर बनता है और लाइक एंड शेयर कीजिएगा। और अभी तक यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर से सब्सक्राइब कीजिए, रेड कलर वाले सब्सक्राइब बटन को प्रेस कीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए, ऑल वाले बटन पर क्लिक कीजिए ताकि सभी वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको सही समय पर मिलता रहे। जय हिंद, वंदे मातरम, भारत माता की जय। मिलेंगे एक और नए अपडेट के साथ गाइज यहाँ पर। और अभी तक का अपडेट आपके साथ शेयर कर दिया गया है, जो भी नया अपडेट होगा सबसे पहले आपको देखने को मिलेगा। लेकिन गाइज अभी ऑफिशियली वेबसाइट पर नोटिफिकेशन नहीं है तो इसके बारे में मैं कह नहीं सकता कि ऑफलाइन है, लेकिन यहाँ तक जो बातें निकल के आ रही है कि इस बार कुछ चेंजेज होने वाला है तो वो चेंजेज हो सकता है और बड़ी खबर भी निकल के यहाँ से आ सकती है। लेकिन आप अच्छे तरीके से रहिए, तंदुरुस्त रहिए, स्वस्थ रहिए। जय हिंद, वंदे मातरम, टेक केयर, बाय बाय।